नमस्कार, बहुत ही खुशी के साथ मैं आप सबसे मिल रहा हूं। हमारे ffreedom App के परिवार में एक करोड़ सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं। जी हां, हमारे ffreedom App को गूगल Play Store से एक करोड़ लोगों ने डाउनलोड किया है। ये हम सबको एक गर्व का एहसास दिलाता है, क्योंकि बहुत ही कम चुनिंदा ऐप ही ऐसे हैं जो इस मुकाम तक पहुंचने का हौसला रखती है। एक करोड़ यूजर्स ने इसे सिर्फ तैंतीस महीने में हासिल किया है। हमने इस ऐप को बीस मार्च दो हज़ार बीस में लॉन्च किया था। सिर्फ तैंतीस महीने में इस उपलब्धि को स्थापित करने वाले दुनिया के कुछ चुनिंदा ऐप में से ffreedom App भी एक है। और साथ ही साथ दुनिया में सिर्फ सात हज़ार ऐप ऐसे हैं जिनके एक करोड़ से भी ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। ये हम सब के लिए एक बहुत ही खुशी की बात है। इसका कारण हमारे सब्सक्राइबर्स हैं और वो आप हैं। पहले दिन से जो ffreedom App को आपने इतना प्यार दिया है और आपके सुझाव हमारे लिए एक मार्गदर्शक हैं, क्योंकि ffreedom App में जो भी कोर्सेस हैं और उनके जो भी फीचर्स हैं, इन सब का इस्तेमाल करके आप लोगों ने ही सजेस्ट किया है। आपके सजेशन के हिसाब से हमने सारे इस फीचर्स और कोर्सेस को इसमें ऐड किया है। तो इसलिए अगर आप देखेंगे तैंतीस महीने के बहुत ही कम समय में इतनी कामयाबी कैसे हासिल की, ये अगर सवाल हमसे आप पूछते हैं तो प्रॉबेबली मेरा एक ही जवाब होगा, हमारा मिशन, हमारा लक्ष्य, हम क्या करना चाहते हैं, उसका संकल्प। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप जरा सोच कर देखिए। आज हमारे भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाना है। भारत की आर्थिक व्यवस्था को चार सौ लाख करोड़ की ओर ले जाना है दो हज़ार पच्चीस के अंत तक। लेकिन आज हम तीन पॉइंट पाँच ट्रिलियन डॉलर यानी कि करीब करीब तीन सौ लाख करोड़ तक पहुंचे हैं। लेकिन इसे हमारे देश की बड़ी बड़ी कंपनियां और जो एम एन सीज हैं और बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज, क्या इन्होंने कुछ कंट्रीब्यूट किया है? नहीं। हमारे देश में लाखों की तादाद में प्रोविजनल स्टोर्स हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर्स हो सकते हैं, सुपरमार्केट हो सकते हैं, वेज रेस्टोरेंट्स हैं, बेकरीज हैं, और उसके बाद स्वीट शॉप्स, सलून शॉप्स, ये मछली बेचने वाले, चिकन सेलर्स, पोर्क बेचने वाले, मटन बेचने वाले, फल और सब्जियों के निर्माता भी, इतना ही नहीं फल और सब्जियों को उगाने वाले भी, मछलियों को पकड़ने वाले और उसको पालने वाले भी, डेयरी फार्म के मालिक और उसको बेचने वाले भी, दूध का आयात करने वाले भी, क्लाउड किचन चलाने वाले भी, सभी सभी का इनमें एक सहयोग है। तभी हम इस लक्ष्य के बारे में सोच सकते हैं और कामयाब हो सकते हैं। लेकिन हमारा दुर्भाग्य क्या है, इनमें से किसी भी व्यवसाय के बारे में स्कूल कॉलेज में पढ़ाया नहीं जाता है। अगर पढ़ाया गया होता तो हो सकता है कि ffreedom App को ये काम नहीं करना पड़ता, हमारे बिजनेस की भी कोई जरूरत नहीं होती। हमारा जो मकसद और लक्ष्य है वो ये है, जो स्कूल कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता वही हम पढ़ाना और सिखाना चाहते हैं। तो प्रॉबेबली हमें जो इतना बड़ा मौका मिला है, क्योंकि इतना बड़ा गैप था इसमें, उसे हम आपकी सहयोग की मदद से पूरा कर देना चाहते हैं। हमारे प्रयास की तारीफ करके आप हमें सहयोग दे रहे हैं। इतने कम समय में इतने बड़े माइलस्टोन को अचीव करने के लिए आपने सहयोग दिया है, ऐसा हम जानते हैं। आपका ये प्यार और सहयोग ऐसे ही मिलते रहना चाहिए। हम आपको प्रॉमिस करते हैं, ffreedom App में रोजाना अच्छे कोर्स लॉन्च करेंगे हम। आप जानते हैं ना, ffreedom App में कृषि, बिजनेस, पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करें, ऐसे दो सौ साठ से भी ऊपर कोर्सेस हैं। इसके बाद इन कोर्सेस को चार भागों में आपके सामने पेश करेंगे। पहला, फाउंडेशन कोर्स। किसी भी सब्जेक्ट को अगर आप लेंगे तो उसके बारे में ज्ञान देने वाला फाउंडेशन कोर्स। अगर आप शहद का व्यवसाय करना चाहते हैं तो उसके बारे में ज्ञान देने वाला फाउंडेशन कोर्स। दूसरा, शहद के व्यवसाय के बारे में प्रैक्टिकल फाउंडेशन कोर्स है। शहद को कितने प्रकार से बांटा जा सकता है, शहद डब्बे में से, डी बॉक्स में से कैसे बाहर निकाला जाता है, इस तरह के अलग अलग प्रैक्टिकल वर्कशॉप कोर्सेज हैं। इनके अलावा स्पेशलाइजेशन कोर्सेज भी हैं, यानी कि आपको विभिन्न प्रकार की शहद की मधुमक्खियां और किस प्रकार की मधुमक्खियां आप पाल सकते हैं उसके बारे में ज्ञान देने के कोर्सेज भी हैं। उनके फायदे क्या हैं उसके स्पेशलाइजेशन कोर्स भी हैं। शहद की व्यवसाय करने के लिए उसके कई प्रकार के डिप्लोमा कोर्स भी हैं। इन सबको सीखने के लिए सौ घंटे के, डेढ़ सौ घंटे के कोर्सेज भी हैं। इन सबको सीखने के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन में कोई अलग चार्ज नहीं है। हमारा कर्तव्य है, हमारा लक्ष्य एक ही है, देश में सभी को ज्ञान और मौका पाने के लिए सही तरीके का एक्सेस मिलना चाहिए। सभी को उच्च दर्जे का ज्ञान और मौका मिले ताकि वो अच्छी तरह से अपना जीवन जी सके। एक मजबूत देश बनाने के लिए हम सबको अपना हाथ मिला के एक साथ काम करना चाहिए। इस लक्ष्य के लिए काम करने वाले हमको आपका प्रेम, सहानुभूति और सहयोग हमेशा मिलते रहना चाहिए। हम हमेशा हम आपके साथ हैं, ऐसा कहते हुए एक बार फिर इस माइल की उपलब्धि के लिए, इसको हासिल करने के लिए जो सहयोग आपने हमें दिया है उसके लिए मैं तहे दिल से आपको आभार प्रकट करता हूं।